नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel BHAKTI MARG पे। मैं हूं ज्योतिषी रोहित और आज हम जानेंगे July का मासिक राशिफल कैसा रहेगा तुला राशि वालों के लिए। तो चलिए जानते हैं तुला राशि वालों के लिए July का महीना कैसा रहेगा। तो चलिए बात करते हैं पहले स्वास्थ्य को लेकर। July 2023 का मासिक राशिफल के अनुसार तुला राशि की के जातकों को स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। मतलब इस महीने थोड़ा आपको उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है स्वास्थ्य को लेकर। जातक को स्वास्थ्य के प्रति ध्यान देने की बेहद ज़रूरत है। इस महीने आपको बहुत ज़्यादा अपने स्वास्थ्य को ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत पड़ सकती है आपको अपने स्वास्थ्य को लेकर, क्योंकि सातवें भाव में राहु के साथ बृहस्पति की मौजूदगी से जातक को पाचन और त्वचा की संबंधित समस्या होने की संभावना है। मतलब आपको पाचन से संबंधित समस्या हो सकती है, पेट, कब्ज, गैस ऐसी आपको बीमारियां इस महीने लग सकती हैं। साथ ही आपके सिर में भी दर्द हो सकता है, मतलब सिर दर्द से भी लेकर आपको समस्या हो सकती है, जिसके साथ ही राहु सातवें व केतु पहले भाव में मौजूद होने के चलते जातक में स्वास्थ्य को लेकर असुरक्षा की भावना पैदा हो सकती है। सातवें भाव में राहु की मौजूदगी के कारण जातकों को अपने साथी के स्वास्थ्य के लिए धन खर्च करने पड़ सकते हैं। मतलब आपके जो साथी हैं उनको भी स्वास्थ्य को लेकर बीमारी इस महीने हो सकती है और आपका धन खर्च हो सकता है। राहु केतु की प्रतिकूल स्थिति जातक को तनाव दे सकती है। इस महीने के दौरान राशि का स्वामी शुक्र ग्यारहवें भाव में विराजमान है, जिसके चलते जातक को स्वास्थ्य संबंधी समस्या से लड़ने का प्रयास करना होगा, लेकिन यह स्वास्थ्य संबंधित समस्या बड़ी नहीं हो सकती। मतलब आपको इस महीने बीमारियां लग सकती हैं, स्वास्थ्य से आपको परेशानी हो सकती है, पर कोई बड़ी बीमारी आपको होती हुई नहीं दिखेगी इस महीने। तमाम समस्याओं के बावजूद सातवें भाव की बृहस्पति का गोचर व चंद्र राशि पर दृष्टि के तहत जातक स्वास्थ्य के क्षेत्र में आशाजनक परिणाम पाने में सक्षम होंगे। मतलब लगभग आपका स्वास्थ्य फिफ्टी परसेंट तक ठीक रह सकता है, फिफ्टी परसेंट आपका स्वास्थ्य खराब रह सकता है, मध्यम वर्ग है आपका। चलिए बात कर लेते हैं करियर को लेकर। करियर के क्षेत्र में तुला राशि की जातकों को अपने कार्यों को पूरा करने में देरी का सामना करना पड़ सकता है। मतलब जो भी आप कोई काम कर रहे हैं उसमें आपको ज़रूरत से ज़्यादा समय लग सकता है, जिससे जातकों की नौकरी में संतुष्टि नहीं हो सकती। मतलब जो आप नौकरी कर रहे हैं उसमें आपको संतुष्टि नहीं मिल सकती। करियर के लिहाज से राहु और केतु प्रतिकूल स्थिति में है, जिसके चलते जातक को करियर के क्षेत्र में कई चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। मतलब जो आप काम कर रहे हैं अपने करियर के क्षेत्र में आपको कई चीज़ें इस महीने मुश्किल आपके सामने दिखाई देंगी। राहु और केतु की इस स्थिति की वजह से वरिष्ठों को और से काम का दबाव हो सकता है। मतलब राहु की दृष्टि की वजह से आपको इस महीने जो आपके सीनियर हैं या जो आपके अधिकारी हैं वो आपके काम का प्रेशर इस महीने ज़्यादा दे सकते हैं। साथ ही काम में कुछ गड़बड़ी होने की भी संभावना, जो आप काम करते हैं उसको थोड़ा सोच समझ कर थोड़ा ध्यान से करिए, वरना कुछ ना कुछ संभावना है कि समस्या उत्पन्न हो सकती है उसको लेकर। लेकिन इसके बाद बृहस्पति की अनुकूल स्थिति के चलते जातक नौकरी में बेहतरीन परिणाम प्राप्त करने में सक्षम हो सकते हैं और साथ ही नौकरी के नए अवसर भी प्राप्त करने के आसार है। मतलब अगर आप कोई नई नौकरी ढूंढ रहे हैं तो वो भी कहीं ना कहीं आपको इस महीने मिल सकती है।
इसके साथ ही शुक्र इस महीने के अंत में ग्यारहवें भाव में मौजूद है और शुक्र की यह स्थिति जातक को उनके करियर में अच्छे परिणाम दे सकती है। और नवे भाव का स्वामी बुध इस महीने के अंत में ग्यारहवें भाव में बैठे हैं, जिसके चलते करियर के लिहाज से ये जातक विदेश में सफलता हासिल करने में स्थिति में हो सकते हैं। व्यापार के क्षेत्र में भी आपको इस माह सफलता मिल सकती है। मतलब आप कोई व्यापार करते हैं तो इस महीने आपको उसमें भी सफलता मिल सकती है, क्योंकि बृहस्पति स्थिति अनुकूल है, जिससे अच्छे परिणाम प्राप्त करना संभव हो सकता है। जातक को कारोबार में नए अवसर प्राप्त हो सकते हैं। मतलब जो कोई आपका आपका खुद की दुकान है या कोई आप काम करते हैं, उसमें आपको अच्छे परिणाम मिल सकते हैं इस महीने, जिससे लाभ की संभावना आपके लिए दिखाई दे रही है। लेकिन साथ ही यह नई पार्टनरशिप करने व नए क्षेत्र में प्रवेश करना आपके लिए फलदायी साबित नहीं हो सकता। मतलब आप अगर आप कोई सोच रहे हैं अपने किसी दोस्त के साथ काम स्टार्ट करने के लिए तो ना ही करे तो वो ज़्यादा आपके लिए लाभकारी रहेगा, क्योंकि राहु सातवें भाव में और केतु पहले भाव में मौजूद है, उससे आपको परेशानी हो सकती है। तो कोशिश करें आप जो भी कोई काम करें वो स्वयं अकेले ही करें, किसी के साथ में मिलकर ना करें, अन्यथा आपको हानि की पूरी संभावना है। अब और अब बता देते हैं इस महीने और क्या हो सकता है। तुला गतिशील और वायु तत्व की राशि है। तुला राशि का स्वामी शुक्र है। रचनात्मक कार्यों में तुला राशि के जातक रुचि अधिक होती है। तुला राशि के जातकों को नई नई जगह पर घूमना अच्छा लगता है। तुला राशि के जातक को मनोरंजन के क्षेत्र में अधिक रुचि दिखाते हैं और उसी के क्षेत्र में आगे बढ़ने की इच्छा रखते हैं। ये बहुत ही और अच्छे सेंस ऑफ ह्यूमर से हो, भरे होते हैं और जो इनके व्यक्तित्व को निखारता है और आकर्षण बनाता है। मासिक राशिफल July 2023 के अनुसार इस माह आपके भाव में राहु और सातवें भाव में केतु की मौजूदगी के चलते तुला राशि के जातक अपने भविष्य को लेकर असुरक्षा की भावना महसूस कर सकते हैं। लेकिन इस महीने आपकी चंद्र राशि के सातवें भाव में बृहस्पति की मौजूदगी आपको आर्थिक जीवन में धन लाभ करा सकती है। पारिवारिक जीवन में शुभ अवसर व करियर के नए मौके आपको प्रदान हो सकते हैं इस महीने। लेकिन साथ ही राहु सातवें और केतु पहले भाव में मौजूद हैं, जिसके चलते जातक को शुभ अवसरों का लाभ उठाने में असमर्थक हो सकते हैं। मतलब आपको कहीं अवसर मिल सकते हैं, बट आप उनको लाभ उठाने में असमर्थ हो सकते हैं। कहीं ना कहीं वो आपसे चीज़ छूट सकती है। केतु पहले भाव में बैठे हैं, जिसके चलते तुला राशि के जातक को पाचन संबंधी समस्या से गुजरना पड़ सकता है। ये मैंने आपको पहले भी बता दिया कि ये आपको हो सकता है। लेकिन खास बात यह है कि चंद्र राशि पर बृहस्पति का शुभ प्रभाव के चलते कोई बड़ी समस्या परेशानी नहीं होगी। चंद्र राशि का स्वामी शुक्र ग्यारहवें भाव में अनुकूल स्थिति में मौजूद है और इस महीने के अंत में नवे भाव का स्वामी बुध जातक को अच्छे परिणाम दे सकता है। मतलब कहीं ना कहीं आपको कुछ अच्छे परिणाम भी मिल सकते हैं इस महीने। July का महीना आपके लिए खास, July का महीना आपका, आपके लिए बेहद थोड़ा मध्यम ही रहने वाला है इस महीने। अब बात कर लेते हैं आपकी जो लोग प्रेम संबंध में है या जो जिन लोगों की शादी हो रखी है, जो विवाहित लोग हैं। July 2023 का मासिक राशिफल के अनुसार इस माह सातवें भाव में और राहु और आप पहले भाव में केतु की मौजूदगी के कारण प्रेम और वैवाहिक जीवन में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। मतलब आपके जो जीवन साथी हैं उनसे आपकी थोड़ी बहस हो सकती है या फिर थोड़ा आपको जीवन में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। शुक्र जो कि प्रेम का ग्रह है, ग्यारहवें भाव का में मौजूद है, जिसके चलते यह महीना तुला राशि के जातकों के लिए प्यार में सफलता पाने और प्रेम को शादी का रूप देने के लिए अच्छा समय प्रतीत नहीं हो रहा। मतलब अगर आप शादी करना चाहते हैं तो अभी आपके लिए समय अच्छा नहीं दिखा रहा है, तो आपको थोड़ा इंतजार करना चाहिए तथा इससे बचना चाहिए, वो आपके लिए लाभकारी रहेगा। वहीं शादीशुदा जातकों को भी रिश्ते में सुख की कमी महसूस होगी। मतलब आपकी अगर शादी हो रखी है तो आपको कहीं ना कहीं अपने रिश्ते से खुश नजर नहीं आएंगे इस महीने। आपको कुछ ना कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है रिश्ते को लेकर। ऐसे में रिश्ते में प्यार और उमंग भरने के लिए आपको संयम बनाए रखने की जरूरत है। मतलब अपने पार्टनर के साथ आपको थोड़ा अंडरस्टैंडिंग बना के रखना होगा तथा आप अपने रिश्ते को बहुत ही अच्छे तरीके से चलाने में सफल रहेंगे अगर आप अपने पार्टनर से किसी भी वाद विवाद से बचते हैं तो, अन्यथा आपके इस महीने में काफ़ी लड़ाई होने की आशंका ज़्यादा दिख रही है। अब बता देते हैं कि आपको करना क्या है। प्रतिदिन इकतालीस बार ओम केतवे नमः मंत्र का जाप करना है तथा हर मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर जाके प्रसाद चढ़ाएं, वो आपके लिए लाभकारी रहेगा। चलिए मिलते हैं आपको एक अगली राशि में। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।